हलो एब्रीवन मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल प्रिया दीप में कैसे हो आप सब उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे बाई टाइटल आप लोगों को पता चली कि होगा कि आज मैं आप लोग के साथ क्या सेयर करने वाले हूँ हाँ जी फ्रेंट्स आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने वाले हूँ माई लेटिस्ट ट्रेंडी ओफ़र्डेबल सारी हॉल एन इन सब को मैंने मगाया हुआ है मिसो से बाई टाइटल में भी पता चल गया हो सो अगर आप लोग जानना चाहते हो कि यह सारी हैं कैसी हैं कितने की हैं लेनी हैं कि नहीं लेनी हैं सो वीडियो को लेके सु वीडियो को सुरू से लेके लास तक देखिएगा वीडियो पसंद आए आपके लिए helpful रहे तो make sure मेरे चैनल को subscribe इस वीडियो को लाइक इसे परी friends and family के साथ जरूर सेयर करें सो सबस्पहले हम जान लेते हैं मिसो क्या है मिसो पर आपको काफी कम रेट में अच्छी चीज़े मिल जाएंगे सिर्फ साडी ही नहीं यहां पर आपको make up, fashion, lifestyle, related यहां पर आपको सिर्फ साडियां ही नहीं सिर्फ clothing item ही नहीं यहां पर आपको काफी सारी चीज़े मिल जाएंगे यहां categories wise आप select कर सकते हो काफी कुछ है सो यहां पर मैं एक screen recording लगा दे रही हूँ आप देख लीजिए और इसके बाद आप order place कैसे करना है भी देख लीजिएगा सो सबसे पहले हम आप में से काफी सारे लोग जानना चा रहे थे कि जो मैं हलकी हलकी शाडिया पहनती हूँ मेरे शच्राल में like that इसको मैं कहां से लेती हूँ तो मैं local market से ले रही थी इसलिए मैं आप लोगों को उसका लिंक नहीं प्रोवाइड कर पारी थी बड़ जब मैंने मीसो पे देखा तो मैंने सोचा कि क्या है सच में ऐसी है मुझे लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए इन सभी साडियों के मैंने ब्लाउज बनवा लिये हैं और इस साडिया जो मैं जैसे लोकल मार्कर से मुझे 800-900 में मिली थी जबकि मीसो से मुझे काफी कम रेट में स्क्रीन पे दिखा दे रही हूँ इतने में मिली है और सेम साडिय है ब्लैक कलर की आप लोग काफी जादा पूछते हो दिये ब्लैक कलर की साडिया आपने कहां से ली हुई है उसको तो मैंने लोकल मार्कर से लिया देखिए साडिया काफी जादा अच्छी है अगर आपको साडिय पहनना पसंद है डेली लाइफ में तो एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा काफी पतली सी साडिय है आपको क्या ही मैं बोलो कितना चलू प्रोवाइट करने वाली है आप पहले कपड़ा देख लीजिए प् मैंने इसकी कम से कम छे साडिय अमंगाय हुई है तो इसलिए मैंने इस हाल में सिर्फ दो साडिय रख्किय हुई है बाकी आने वाले हौल में आपको दो-दो ऐसे करके साडिय देखने को मिलेगी क्यूंकि मुझे इतनी ज़्यादा पसंद आई इसका जो कपड़ा है इसका ब्लाउज है वह भी काफी अचला का ब्लाउज भी मैंने सिल्वा लिया है इस स्क्रीन पर मैं लग बुक लगाती जाओंगी तो अगर कुछ आप लो कुछ आप लो या ना लो इस साड़ी को जरू ट्राइ कीजिए क्योंकि यह काफी अप्वोडेबल एन अच्छी साड़ी है मैं तो इसे आपको हाइली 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 रिक्टमेंट करूंगी एक बार इसे आप जरूर ट्राइ कीजिएगा इस स्क्रीन पर देखिए कैसे आपको महां पर दिखती है आपको एक्ट्वल में कैसी मिल रही है तो यह है हमारी second sardi blouse, इस sardi ही नहीं है, blouse दूसरे sardi का है बट इसके साथ जो blouse मिला है, ओ है golden color, तो golden color मैंने नहीं शिलवाया मैंने का मेरे पास है, और इस silver पे कुछ इस तरीके से mirror work का blouse था तो यह पूरे look को change गड़ दे रहा है, तो यह है हमारी second sardi अब बढ़ दे हैं हमारी third sardi की तरफ, तो third sardi भी हमारी black वाली sardi की ही तरह है लेकिन इसका color आप देख लिजिए कितना कुप शूरत लग रहा है कपड़ा इतना ज़्यादा soft है कि आप इसे अपने हाथ में ले सकते हो price के हिसाब से कोई भी compromise नहीं हुआ है मुझे लग रहा था कि यार जैसे इस screen पर दीख रहा है जैसे website पर दीख रहा है actual में इतने कम पैशे में मिलेगा कि नहीं मैं डर भी रही थी लेकिन जब मुझे मिला तो मैं इतनी जादा खुश हुई कि मैं आपको अपनी खुशी बता नहीं शकती हूँ क्योंकि हमने शोचा भी नहीं था ना कि इतने कम रेट में हमें इतनी अची चीजे मिल जाएंगी ए देखी आप इसको चाहें ना तो कुछ इस तरीके से देखी ऐसे कर सकते हैं आप बस आ गई आपकी साड़ी जबकि इसमें फॉल भी लगवा के ही आई हुई है जल्दी में और इसका कलर भी नहीं जाने वाला है क्योंकि इसकी मैंने एक साड़ी पहन के देख ली हुई है अच्छा मैंने ना इस स्टार्टिंग में जब लॉकडाउन से पहले भी मैंने दो तीन साड़ी अमंगवाई हुई थी एक पिंक कलर में एक फिरोजी कलर में एक मरून कलर में लेकिन ओ जॉर्जट की कपड़े पे थी और इसका कपड़ा काफी सॉफ्ट है तो इस क्रीन पे आप लुक भुग भी देखते चलिए और यह भी देखते चलिए कि आपको वहाँ पर कैसे दिख रही आपको यहाँ पर कैसे मिल रही है तो यह हमारी नेक्ट शाड़ी अब बढ़ते हैं हम हमारी एक और शाड़ी की तरफ तो ये भी काफी affordable range में ही है लेकिन इस साड़ी को आप डेली तो पहन ही सकते हैं किसी भी साधी party में भी आप पहन के जा सकते हो अभी करवा चौथ आने वाला है तो करवा चौथ में आप इसे जरूर राई करना है काफी कम रेट में लेकिन इतने खूबसूरत है साड़ी कलर आप देख लिए डार्क रेड मरून कलर वही है और बॉर्डर कुछ इस तरीके से है इस पर आप कोई भी ब्लाउज गोर्डन कलर डाल सकते हो रेड डाल सकते हो पतला सा बॉर्डर है जो की काफी stylish look provide कर रहा है और कुछ इस तरीके से है साड़ी इसको मैंने करवाशाओत को नजर में रखते हुए मंगाया हुआ है क्योंकि मुझे काफी सारे मेकप लुक निकालने होंगे आप लोग पिछली बार गुस्सा हो गये थे हमसे कि अपने तो मेकप लुक निकाला ही नहीं तो इस बार आप की दिए को होती लगे हुए हैं गोल्डेन वर्क गोल्डेन कलर में तो एह हमारी नेक्स साड़ी इसके बाद और सारी साड़े ना काफी ओफॉर्डबल रेंज में है मैं कोई हाई रेंज पे नहीं गई क्योंकि आप में से काफी सारी लोग बोलते होगी अफॉर्डबल चीजे दिखा चाओ और इसमें मैंने डेली डेली वेयर से लेके काटाई वेयर नेक्स्ट साड़ी है है तो इसे तरीके सी साड़ी है रहा हमें किसी सौप्सक्राइबर ने करिसा चैनल के आप इस साड़ी का रीव przysz और अगर आपको भी रीवियु देखना है तो आप मुझे इंस्टेगर पे इन साडियों की picture दे सकते हो, code दे सकते हो, mail कर सकते हो, code, mail तो मैं नहीं चक करती हूँ, लेकिन हाँ आप मुझे इंस्टाग्राम पे tag कर सकते हो पोस्ट में, तो मैं वहाँ देख के आप मंगा लूँगी, तो यह साडी मुझे काफी अच्छी लगी काफी सिंपल साडी है बट इतनी भी सिंपल नहीं आप देख सकते बॉर्डर इसका काफी अच्छा है और पूरी साडी ऐसे साडी है सिर्फ बॉर्डर पे आपको work मिलता है यहा नीचे आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है जो कि इस साड़ी को काफी स्टालिस लुक प्रोवाइड करती है सो यह है हमारी नेक्स साड़ी और इसका भी कपड़ा जॉर्जट का है सॉफ्ट जॉर्जट इस साड़ी को आप जरूर ड्राई कीजिएगा इस पे जो नीचे वर्क हुआ है ना रेसम के धागे से वर्क हुआ है कलर कॉंबिनेशन इसका काफी अच्छा है जैसे इसमें पिंक है ग्रीन है एन गोल्डेन है इसके बाद ब्लू कलर टुए है ही है सो यह हमारी नेक्स साड़ी अब बढ़ दे हैं हमारी लास्ट साड़ी की दरब तो इस साड़ी कुछ इस तरीके की साड़ी है इस सबको पसंद आने वाली है क्योंकि इसका जो कलर है हमेशा ड्रेंड में ही रहता है कलर कॉंबिनेशन आप देख लीजिए पिंक एन यलो कलर कॉंबिनेशन है इसका जो कि साड़ी को काफी unique बना रहा है इसका भी मैंने fallping को करा दिया है तो कुछी तरीके से आपको पल्लू मिल जाता है तो यह है इसका पल्लू पल्लू पे आपको कुछी तरीके का वर्ख मिलेगा बाकि पूरी शाड़ी पे आपको येलो एंड ग्रीन पिंक कुछ इस तरीके से इसको सायद बंधे साड़ी बोलते हैं ऐसा कुछ करके बंधे साड़ी ही है सायदे सो पूरी साड़ी कुछ इस तरीके से है इस पे आप पिंक ब्लाउज डाल सकते हैं ग्रीन ब्लाउज डाल सकते हैं यलो ब्लाउज डाल सकते हैं कॉटन का कपड़ा है कॉटन नहीं है कॉटन में कुछ और मिक्स है सो काफी सॉफ्ट है इसका कपड़ा प्राइज के हिसाब से काफी अच्छी है साडी और अभी जैसा कि आप सभी को पता है नेक्स्ट मन्थ हमारे हाँ कुछ प्रोग्राम है सिप्टेंबर में तो उसके लिए मुझे काफी साडी शाडीयां चाहिए अगस्ट चल रहा है न सिप्टेंबर में तो कुछ प्रोग्राम है हमारे शश्राल में जिसमें हमें कम से कम 15 साडीयां चाहिए होंगी 15-16 साडीयां तो उसी की प्रिप्रेशन में पहले से ही मांड में रखके कर रही है जो सिमपल सिमपल साडीय आप देख रहे हो न क्या है अभी नहीं बताऊंगी जो हमें रेगूलर देख रहे हैं इसमें इसमें 10, 11 इसमें है पेट कर लीजेगा एहनेग साडीयल ने रेक ही लई मैंने आप लोगों को अपनी लिवक आतों में पकाया तो नहीं, इसमें से कौन से साधी आप लोग ले रहे हैं, कॉमेंट बॉक्स में बताना जरूर, एक वीडियो मैं कितनी रात को रिकॉर्ड कर रहे हुआ, एक मिनट आपको दिखाती है, और मेरी विटियर आने भी जग रही है, सो नहीं रहे है, मैं कब से वोल रही हूं कि जा ब्लॉग में नहीं, वीडियो में, अच्छा है, इन सब का कोड मैंने डिस्क्रिप्शन वाक्स में प्रवाइड किया हुआ है, अगर आपको इन में से कोई भी साधी लेनी है, तो कोड के थू जाएगा, ले लीजिएगा, मिल दीव आप से मिने नेक्स्ट वीडियो में, थ